यो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो में यूट्यूब चैनल आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं हुंडे कोना के एक इंसिदेंस के बारे में जिसमें हुंडे कोना ब्लास्ट हो गई है यह जो इंसिदेंस है यह हुआ है नौर्थ अमेरिका में कैनेडा के अंदर वहां पर जो हुंडे कोना थी वो चार्जिंग पर नहीं थी बट उसके बाद भी कार गैराज के अंदर पार्किंग में थी और इंसिदेंस हुआ कि जिसमें बैटरी के जो पैक्स है वो पूरे बर्ट हो गए उनमें आग लगने के बाद कार में बहुत के अंदर रहते हैं और उन्होंने कोना को बाई किया था मार्च 2019 में एक्सप्लोजन की बात करूं तो एक्सप्लोजन इतना जाद था कि जो गैरेज की रूफ है वो 30 फीट उपर तक उसके पार्टिकल्स गए हैं सो उसके बाद जब फायरफाइटर आये थे उन्होंने इसक काफी देर तक चार्जिंग में लगाया हूँ आओका दो तीन दिन से इस वज़े बैटर पैक में आग लग गया है बट जो फायरफाइटर उन्होंने इस चीज़ को पूरा डिनाय कर दिया है उन्होंने यह भी बताया कि कार में कोई चार्जिंग केबल नहीं थी और कार च बहुत बड़ा कोईशन हुंडे के उपर आ जाता है कि अभी रिसेंटली कार को इंडिया के अंदर भी लॉंच किया गया है यह कार कितनी सेफ है कितनी नहीं यह इस इंसिडेंस से कहीं नहीं कर देख जाता है तो इससे इसकी सेल में काफिजाद इंपैक्ट पड़ेगा पेट्रोल कार बाय करने के लिए आप यह मुझे कॉमेंट के अंदर बताना बागी यह थी कुछ डिटेल इसके एक्सप्लोजन की आप इमेज़िस जरूर देखना कि आपको टोटली क्या लगता है कि एक्सप्लोजन कैसे हुआ होगा क्योंकि जो एक्सप्लोजन की करना और मुझे कॉमेंट करें बताना कि आपको वीडियो कैसे लगी बागी मिलते नेक्स्ट वीडियो में टिल देन टेक केर बबाए